Medical science के इतिहास में शायद ही इससे पहले कभी ऐसा हुआ हो कि किसी मरीज के मुंह से आग की लपटें निकली हों, लेकिन अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के जे एन मेडिकल कॉलेज में कुछ ऐसा हुआ कि डॉक्टर भी हैरान रह गए। एक महिला का मेडिकल कॉलेज के ट्रॉमा सेंटर में इलाज चल रहा था। इस महिला ने आत्महत्या के इरादे से जहर खा लिया था। डॉक्टर्स ने जहर निकालने के लिए नाक के जरिए राइस ट्यूब डाला। जैसे ही सिरिंज से जहर को खींचा गया, अचानक मुंह से आग की लपटें और धुएं का गुबार उठ गया। कुछ देर बाद महिला ने दम तोड़ दिया। ये दृश्य डॉक्टर समेत जिसने भी देखा एक बार को घबरा गया। मेडिकल साइंस में ऐसा अब तक का इकलौता केस बताया जा रहा है। पूरा घटनाक्रम सी सी टी वी कैमरे में कैद हुआ है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में आग लगने का कारण फॉस्जीन गैस को बताया गया है। मरने वाली महिला हरदुआगंज थाना क्षेत्र के कस्बा जलाली के मोहल्ला नसीर की रहने वाली प्रेमराज की पत्नी शीला देवी थी। मुंह से आग तो निकली, लेकिन पोस्टमार्टम में महिला का कोई अंग जला हुआ मिला नहीं है और ना ही कोई अंग क्षतिग्रस्त हुआ है। डॉक्टर्स के अनुसार महिला के अंदर फॉस्जीन गैस बनी है, इसके कारण ही आग लग सकती है। ए एम यू के रसायन विज्ञान विभाग के प्रोफेसर मोहम्मद शाकिर ने बताया कि फॉस्जीन गैस सल्फास खाने के बाद रासायनिक क्रिया से ही बन सकती है। हो सकता है मरीज के पेट में सल्फास के साथ सल्फर डाइऑक्साइड की मात्रा भी गई हो। फॉस्जीन गैस के चलते ही आग की घटना हो सकती है। ब्यूरो रिपोर्ट, media halchal.
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें।